हेलो एवरीवन, लास्ट में opticalbiosensor का एक वीडियो, मेरा ये लास्ट वीडियो है आज के biosensor टॉपिक का। इसको देख लीजिए, देखिए बहुत सिंपल है ये भी। opticalbiosensors जो होते हैं उसमें हम लोग क्या मेजर करते हैं, या तो लाइट के अमाउंट को मेजर करते हैं, क्योंकि optics में हम लोग लाइट से रिलेटेड चीज़ें पढ़ते हैं। तो opticalbiosensor में या तो लाइट को मेजर करेंगे या तो फिर रिफ्लेक्शन पैटर्न को मेजर करेंगे कि चेंज कितना हो रहा है रिफ्लेक्शन पैटर्न में, लाइट के रिफ्लेक्शन में कोई चेंज आ रहा है किसी सरफेस के थ्रू, या किसी रिफ्रैक्शन प्रॉपर्टीज़ में कोई चेंज आ रहा है। रिफ्रैक्शन प्रॉपर्टीज़ आपको पता है कि अलग-अलग सरफेस की अलग-अलग होती हैं, एयर की सबसे कम होती है, वाटर की एयर से ज़्यादा होती है। अगर कोई और डेंस मटेरियल ले लेंगे तो उसका रिफ्रैक्शन और भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और भी ज़्यादा होगा। तो अगर जैसे जैसे मान लीजिए कोई भी चीज़ डेंस होती जाती है, भारी होती जाती है, उसकी रिफ्रैक्टिव प्रॉपर्टीज़ भी चेंज होती जाती हैं, रिफ्लेक्शन पैटर्न भी सरफेस का चेंज हो सकता है कोई रिएक्शन अगर हो रही है तो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो रिफ्लेक्टिव रिफ्रैक्शन की बात कर रहे हैं वो सब optics से रिलेटेड है और इसी चीज़ को मेजर किया जाएगा आपके opticalbiosensor में। लाइट को मेजर करने के लिए जैसे मान लीजिए ल्यूसीफेरेज एंजाइम का हम यूज़ कर रहे हैं और उसके थ्रू अगर किसी चीज़ को डिटेक्ट कर रहे हैं, अमाउंट ऑफ एटीपी प्रोड्यूस्ड या कुछ भी इस तरीके की चीज़ों को डिटेक्ट कर रहे हैं, तो वो भी हमारी opticalbiosensor का ही एक टाइप है, ठीक है। ल्यूसीफेरेज एंजाइम का यूज़ अगर हम कर रहे हैं as a biological recognition element, ठीक। अब देखिए जो हमारे बायोलॉजिकल रिकग्निशन एलिमेंट होते हैं opticalbiosensor में, वो ऑप्टिकल ट्रांसड्यूसर का इसमें यूज़ होता है। मतलब जो बायोलॉजिकल रिकग्निशन एलिमेंट होते हैं वो तो नॉर्मली होंगे, वही सब डीएनए या फिर एंटीजन एंटीबॉडी या कोई एंजाइम, लेकिन जो इसमें हमारे ट्रांसड्यूसर यूज़ होते हैं वो ऑप्टिकल ट्रांसड्यूसर यूज़ होते हैं, ठीक है। तो जो ऑप्टिकल ट्रांसड्यूसर सिस्टम से ही बायोलॉजिकल रिकग्निशन एलिमेंट को जोड़ दिया जाता है। अब देखिए ऑप्टिकल ट्रांसड्यूसर क्या-क्या हो सकते हैं, कुछ एग्जाम्पल मैंने यहाँ दिए हुए हैं, इसको भी आप थोड़ा सा इसको लॉन्ग बनाने के लिए लिख सकते हैं। जैसे सरफेस प्लाज्मोन रिजोनेंस सरफेस होता है, ठीक है, सरफेस प्लाज्मोन रिजोनेंस का यूज़ कर सकते हैं ऐसा ऑप्टिकल ट्रांसड्यूसर। इंटरफेरेंस को मेजर करने के लिए इंटर, इंटेरो, इंटरफेरोमीटर का यूज़ किया जाता है, रिफ्रैक्टोमीटर का यूज़ किया जाता है रिफ्रैक्शन की प्रॉपर्टीज़ में अगर कोई चेंज आ रहा है उसको मेजर करने के लिए। रिजोनेटर्स का यूज़ कर सकते हैं रिजोनेंस प्रॉपर्टी में अगर कोई चेंज आ रहा है तो उसको मेजर करने के लिए। तो ये ऑप्टिकल ट्रांसड्यूसर के टाइप हैं जो कि opticalbiosensor में यूज़ किए जाते हैं ज़्यादातर, ठीक है। तो ये हमारे ऑप्टिकल ट्रांसड्यूसर हो गए। अब थोड़ा सा डायग्राम में समझ लेते हैं कि हो क्या रहा है एक्चुअल में। सबसे सिंपल डायग्राम मैंने यहाँ बनाया हुआ है जो कि आपको एग्जाम में बनाने में दिक्कत ना हो। हमने एक ऑप्टिकल ट्रांसड्यूसर ले लिया। देखिए ऑप्टिकल ट्रांसड्यूसर ये एक पट्टी जैसी जो मैंने बनाई हुई है, इसको आप लिख सकते हैं ऑप्टिकल ट्रांसड्यूसर। ये कोई ऑप्टिकल सरफेस है, ठीक है। उससे हमने क्या किया, एंजाइम में एंजाइम को इमोबिलाइज कर दिया है।
अब उसके बाद देखिए जो एंजाइम को इमोबिलाइज करने के बाद या किसी भी बायोलॉजिकल रिकॉग्निशन एलिमेंट को इमोबिलाइज करने के बाद हमारा कोई लाइट सोर्स है जो इस ऑप्टिकल ट्रांसड्यूसर की सरफेस पे पड़ के कोई पर्टिकुलर रिफ्लेक्शन पैटर्न दे रहा है। जैसे मान लीजिए जो ऊपर वाला एरो है वो हमारा नॉर्मल कंडीशन में जब एंजाइम केवल सॉरी जब ये केवल हमारा बायोलॉजिकल रिकॉग्निशन एलिमेंट लगा हुआ था तब हमारा एक पर्टिकुलर पैटर्न आ रहा था रिफ्लेक्शन का, जो ऊपर वाला एरो है। लेकिन जब हमने यहाँ सैंपल अप्लाई किया तो उसमें जो एनालाइट था वो इसके साथ बाइंड हो गया। बाइंड होने के बाद क्या हुआ, इसकी रिफ्लेक्शन प्रॉपर्टी में कुछ चेंज आ गया, तो एक नया रिफ्लेक्शन हमें मिलने लग गया, रिफ्लेक्शन का पीक। ठीक है, तो जितनी ज़्यादा बाइंडिंग होती जाएगी कुछ शिफ्ट होता जाएगा रिफ्लेक्शन का एंगल, या इसकी रिफ्लेक्टिव प्रॉपर्टीज़ भी चेंज हो सकती है। रिफ्लेक्टिव प्रॉपर्टीज़ क्यों चेंज होगी, क्योंकि ये भारी होता जाएगा ना, जितना ज़्यादा बाइंडिंग होगी वो ज़्यादा डेंस होता चला जाएगा, जिसकी वजह से रिफ्लेक्शन बढ़ता, रिफ्लेक्टिव इंडेक्स बढ़ता चला जाएगा। तो इस तरह के चेंजेस को अगर हम मेजर कर लेते हैं तो ये हमारा क्या कहलाता है, optical biosensor. ठीक है, अब इसका यूज़ कहाँ कहाँ होता है, यूज़ देखिए सबके सिमिलर है। जो हमने कैलोरीमीटर में जो यूज़ पढ़े थे, कैलोरीमेट्रिक biosensor का कहाँ कहाँ यूज़ होता है, उसको ऑप्टिकल आप ऑप्टिकल में भी लिख सकते हैं, कैलोरीमीटर में भी लिख सकते हैं, पोटेंशियोमेट्रिक और एम्पियरोमेट्रिक में भी लिख सकते हैं। तो यूज़ सबके वही होते हैं, लेकिन बस उसमें ट्रांसड्यूसर अलग अलग फिट कर दिए जाते हैं तो नाम अलग अलग हो जाता है। ठीक है, तो इसको आप देख लीजिएगा, बहुत कोई ये टफ नहीं है, सिंपल। अगर आप डायग्राम भी अगर आपके मन में अगर बस गया है तो आप उसको अपने शब्दों में लिख सकते हैं एग्जाम में, तो इसको देख लीजिएगा optical biosensor. इस इसके बाद मैं अभी कोई टॉपिक और लेकर के नहीं आ रही हूँ आपके एग्जाम के लिए। ऑल the best. अगर आप जा रहे हैं एग्जाम में तो रास्ते में देखते हुए वीडियो चले जाइए, या बस में जा रहे हैं तो बस में बैठ के वीडियो देख लीजिए, तो आपको याद होता चला जाएगा। ठीक है, तो thank you, all the best again.